दोस्तों कभी आपके साथ इन डिजाइन में ऐसा हुआ है कि आप कुछ टाइप कर रहें जैसे कि मैंने टाइप कर रहा हूँ दा पर मैंने स्पेलिंग मिस्टेक कर दी टी एच ई की जगा टी एच लिख दिया और ये टाइप हो गया और मैंने ध्यान नहीं दिया और ये प्रिंटिंग में चला गया और बात में पता चला कि हमें किती बड़ी मिस्टेक कर दी काश टाइपिंग अपने आप सही हो जाती है अपिशलि ये सही हो सकता है इंडिजाइन के अंदर ये पॉसिबल है कि आप और क्रेक्सपैलिंग को कर सकते हैं पर पता नहीं क्यों स्टेकश एंडिजैन इसको हमेशा टन आओ कर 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 दाँए यह ईडिजाइन के बड़ेगा ऐसोटर्रेक्षिन को इसके लिए आपको edit menu में जाके preferences में जाके आपको जाना पड़ेगा auto correct spelling scan the auto corrects यहाँ पे enable करना पड़ेगा इसको enable करते ही ok कीजिए अब देखिए मैं इसमें teh type करके space जैसी करूँगा वो सही कर देता है अब मैं जैसे एक spelling और ले लेता हूँ separate में a की जगा में e लगा देता हूँ और space करते ही वो e से a करता है मैं थोड़ा सा closer आपको look दिखा देता हूँ जैसे कि मैं s e p e r a t e separate की वैसे s o s e p a r a t e होते है न पर यह हर spelling नहीं करता क्योंकि इसके अंदर एक option इसके अंदर कुछ words limits होती है जो की preferences मैं आपको दिखा देता हूँ auto correct के option से पर कि यह काफी सारे है जो हम usually mistake करते है जैसे y u को कई बार y u o भी type कर देते तो वो correct करके y u कर देगा ऐसे बहुत सारे feature पर हर spelling नहीं होती अब मैं आपको एक trick बताता हूँ आपको एक word है जैसे की हम ले लेते हैं Hindi video tutorial Hindi video tutorial training tutorial कर देते हैं sorry अपने ही नाम लेते हैं Hindi video tutorial यह हमें काफी बार word use करना है अब बार बार एक ही word type करना इसको हम auto correct option में भी डाल सकते हैं जैसे की मैं इसे cut कर लेता हूँ यहां से और edit में जाके हम preferences में वही auto correct option में जाएंगी यहां पर एक add होगा add में हम correction करेंगे यही जो हमने type कि है Hindi video tutorial और इसका एक चोटा सा word दे देते है और hvt अब जब भी मैं hvt टाइप करूँगा यह convert हो जाया करेंगा है जैसे word available नहीं है तो इसने कोई change भी नहीं किया पर इसने कोई mistake भी लिख आई इसका एक feature होता है edit में जाके edit में जाके spellings है और इसमें dynamic spelling है आप देख रहे है auto correct यहां पर भी चेक हो चुका है आप चाहे तो यहां से भी कर सकते हैं इसको अब मैं dynamic spelling को चेक कर देता हूँ अब इससे यह होगा जहां पर mistake आईगी आपने अगर MS word यूज करते होंगे उसमें जब भी mistake होती है word mistake होती है उसके निची वह एक red color की line mark कर देता है तो यहां पर जैसे वैपर की spelling मिल नहीं दियोगी इसलिए पाक की है splendor इन सब की spelling इसे मिल नहीं रही है direct dictionary में तो यह mark कर रहा है और अगर मैं इसे वो कर देता हूँ space देकिए amazing की spelling इसके पर right click कीजिए amazing की spelling का option आ जागा है नहीं great feature तो अब आप भी कह सेकते हैं in design it's easy यार